नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार हाजिर हूं एक और नई वीडियो के साथ। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा विषय है Listening Skills. जी हाँ, जिस प्रकार एक अच्छा लेखक बनने के लिए, एक अच्छा राइटर बनने के लिए अच्छा पाठक होना ज़रूरी है, ठीक इसी तरह एक अच्छा वक्ता बनने के लिए, अच्छा speaker बनने के लिए अच्छा श्रोता होना भी बहुत ज़रूरी है। तो आज हम उन्हीं कुछ बिंदुओं पर चर्चा करेंगे कि एक अच्छी Listening Skills कैसे डेवलप की जा सकती हैं, आप अच्छे श्रोता कैसे बन सकते हैं। Listening is an art. Actually it's a process where a person receives the messages and gives his her reaction after analyzing the content. One can be master of listening skills with constant efforts. Listening जो है वो एक कला है, आप लगातार जो है इसमें महारत हासिल कर सकते हैं एक प्रैक्टिस के बाद। और Listening का मतलब केवल ये नहीं कि आपने कोई चीज़ सुनी और कोई ध्यान नहीं दिया, बल्कि Listening जो है उसमें आप मैसेज को रिसीव करते हैं, उस पर विचार करते हैं, फिर उसको समझते हैं, फिर उसका रिएक्शन भी आप देते हैं। यहाँ Listening और हियरिंग में डिफरेंस समझना भी ज़रूरी होता है। हियरिंग में आप कंसंट्रेट नहीं करते हैं, कुछ बार बहुत सी आवाज़ें ऐसी होती हैं, बहुत शोर ऐसा होता है कि जो आप ना चाहें या चाहें फिर भी वो आपके कानों में आता रहता है और वो आपको सुनाई देता रहता है। लेकिन Listening में क्या होता है, अगर आप एक्टिव लिसनर हैं तो आप चीज़ों पे कंसंट्रेट करते हैं, उनको समझने का प्रयास करते हैं, वो मीनिंगफुल होती है और आप उसके बाद अपना रिएक्शन देते हैं। तो आप अगर अच्छे लिसनर बनना चाहते हैं तो आगे जो हम कुछ बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, अगर उन पर आप ध्यान देते हैं तो अच्छे श्रोता आप बन सकते हैं। Be focused. जब आप किसी भी चीज़ को सुन रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल आप एक लेक्चर अटेंड कर रहे हैं, तो आपको फोकस्ड रहना है। अगर आप फोकस नहीं रहेंगे, आप कहीं पे फिजिकली प्रेजेंट हैं, चाहे आपका क्लासरूम है, चाहे सेमिनार हॉल है, आप कोई मोटिवेशनल लेक्चर सुन रहे हैं, अगर वहाँ फिजिकली आप प्रेजेंट हैं लेकिन आप मेंटली कहीं और हैं, आपका दिमाग कहीं और है, तो ऐसा होगा कि आधे घंटे का लेक्चर आपने सुना, लेकिन आधे घंटे बाद अगर आपसे कुछ पूछा जाए तो आप कुछ नहीं बता पाएंगे उस लेक्चर के बारे में, ना ही आप कुछ समझ पाएंगे, ना ही कुछ आप रिएक्ट कर पाएंगे। Because कुछ चीज़ों को समझने के लिए, सुनने के लिए आपको फोकस्ड होना पड़ता है, अपना एक ध्यान वहाँ पे केंद्रित करना पड़ता है, कंसंट्रेट आपको करना पड़ता है। तो अगर अच्छे लिसनर आप बनना चाहते हैं तो बी फोकस्ड वाइल Listening. जब आप चीज़ों को सुन रहे हैं तो उस पर पूरा ध्यान एकाग्र कीजिए, कंसंट्रेट कीजिए। अगर आप किसी चीज़ को सुन रहे हैं, आप कोई लेक्चर या सेमिनार सुनने गए हैं या कोई नई चीज़ आप सीखना चाह रहे हैं, तो आप कीप, कीप क्वाइट, मीन्स आप बिल्कुल शांत रहिए। कई बार हम ऐसा होता है कि बहुत सी चीज़ें हम सुन रहे होते हैं, लेक्चर हम सुन रहे होते हैं, आसपास के लोगों से हम बात करना शुरू कर देते हैं। कई बार स्टूडेंट्स भी जो है क्लासरूम में आपस में बात करना शुरू कर देते हैं और इसी दौरान कोई अहम पॉइंट वो चूक जाते हैं। और जब एक speaker बोल रहा होता है तो उसका एक पॉइंट दूसरे पॉइंट से कहीं ना कहीं जुड़ा होता है, उसका आपस में लिंक होता है। इसी तरह जब लेक्चर आप दे रहे होते हैं, चाहे वो हिस्ट्री का है, ज्योग्राफी का है, मैथमेटिक्स इवन है, तो वो सारे पॉइंट जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अगर आप कहीं आपस में शोर कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं और आप शांत नहीं हैं तो उस चीज़ से चूक जाते हैं और फिर वो लिंक दोबारा नहीं बन पाता है और इससे आपका ध्यान उससे हट जाता है और आपकी Listening में दिक्कत आती है। इसलिए आप शांति बनाए रखें, keep quiet. Then try to attend the session from beginning. एक अच्छा लिसनर जो है वो बहुत शुरुआत से, यानी शुरू होने से भी पहले अपनी जगह पर जाकर बैठता है और पूरे लेक्चर को अटेंड करता है। इससे उसको सारा कॉन्सेप्ट समझने में आसानी रहती है, जो भी जिस विषय पे भी वो भाषण सुनने गए हैं या लेक्चर अटेंड करने गए हैं। आप देखते हैं कि कई बार बहुत ऐसा होता है कि जो बहुत अच्छे दर्शक जो होते हैं, जिनको फिल्म एप्रिसिएशन का पता होता है, वो फिल्म जब देखना शुरू करते हैं तो नंबरिंग से देखना शुरू करते हैं। यानी फिल्म जब पर्दे पे शुरू होती है तो पहले शॉट से वो फिल्म को देखना शुरू करते हैं और तभी वो उस फिल्म की कहानी को, उस फिल्म के मैसेज को समझ पाते हैं। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि बहुत से लोग लेट लतीफ़ होते हैं जो फिल्म को लेट ज्वाइन करते हैं, लेकिन उनका मकसद जो है एक सिर्फ हो सकता है सिर्फ मज़ा या एंटरटेनमेंट हो सकता है, लेकिन जो कुछ सीखना चाह रहा होता है उस फिल्म से तो वो शुरुआत से उसको अटेंड करते हैं, बल्कि शुरुआत से भी पहले, ताकि वो मेंटली अपने आप को एक तरह से तैयार कर लें एक फिल्म देखने के लिए। और अच्छे जो स्टूडेंट होते हैं वो भी ऐसा ही करते हैं, अगर उनके लेक्चर का टाइम 11 बजे है फॉर एग्जांपल, तो उससे 10 मिनट पहले अपना जगह ले लेते हैं और मेंटली भी अपने आप को तैयार करते हैं उस लेक्चर को सुनने के लिए। Then subject knowledge, जिस विषय पे आप भाषण सुनने जा रहे हैं, आप कोशिश कीजिए उसकी सब्जेक्ट की नॉलेज आपको हो। हो सकता है आपको पूरी नॉलेज ना हो, लेकिन आप थोड़ी सी बैकग्राउंड नॉलेज उसकी पढ़ करके जा सकते हैं। और ये आपको अलग-अलग इंटरनेट के माध्यम से, अलग-अलग हेल्प बुक्स के माध्यम से, या इवन किसी इंसान से बात भी दूसरे से आप कर सकते हैं उस विषय में जिस विषय पे आप आज भाषण सुनने जा रहे हैं, अगर आपकी रूटीन क्लास नहीं है तो। इससे फ़ायदा आपको ये रहेगा कि आपका इंटरेस्ट इसमें क्रिएट होगा। अगर आपको सब्जेक्ट की नॉलेज है तो आपका इंटरेस्ट क्रिएट होगा, इंटरेस्ट क्रिएट होगा तो आप उस पर कॉन्सेंट्रेट कर पाएंगे, और कॉन्सेंट्रेट कर पाएंगे तो आप उसको समझ पाएंगे, और अगर आपने उसको समझ लिया, उसका विश्लेषण कर लिया, तो जाहिर सी बात आप एक अच्छे लिसनर बन ही जाएंगे। Then take interest in the topic, ये बिल्कुल पिछले पॉइंट से जुड़ा हुआ है। जैसे मैंने कहा सब्जेक्ट नॉलेज आपका प्रीवियस है तो आपका इंटरेस्ट अपने आप उसमें हो जाएगा, लेकिन अगर आपको सब्जेक्ट का नॉलेज नहीं है, बिल्कुल आपके लिए वो विषय नया है, तो आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेना है, उन लोगों के कंपैरिजन में ज़्यादा इंटरेस्ट लेना है जिनके लिए वो विषय पुराना है, क्योंकि आप इस विषय के लिए नए हैं तो आपको तो इसको समझने के लिए और ज़्यादा एक्टिवली उसको सुनना पड़ेगा, उसमें इंटरेस्ट लेना पड़ेगा, ताकि आप उसके कॉन्सेप्ट को समझ पाएँ। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको Listening में मज़ा भी आएगा, क्योंकि जब हमारा इंटरेस्ट पैदा हो जाता है, जब हम मूवी देखते हैं तो उसमें बड़ा मज़ा आता है। मज़ा इसलिए आता है because हमें उसमें इंटरेस्ट है। तो जहाँ आप इंटरेस्ट क्रिएट करेंगे वहाँ आपको बहुत मज़ा आएगा, चीज़ें भी आपको सीखने को मिलेंगी। Then be attentive, जैसा कि हमने कहा कीप क्वाइट से ये जुड़ा पॉइंट है जो हमने पहले कहा। बी अटेंटिव यानी आपने पूरे लेक्चर के दौरान एक बार भी मेंटली एब्सेंट वहाँ से नहीं होना है, यानी फिजिकली तो प्रेजेंट आप हैं वहाँ, पूरा कंसंट्रेशन भी आपने वहाँ बना के रखना है, अटेंटिव रहना है, पूरा ध्यान देना है, जितनी चीज़ें जो एक आपका स्पीकर बता रहा है, जो डाटा बता रहा है, जो फैक्ट्स बता रहे हैं, तो पूरा आपको अटेंटिव रह के, सतर्क रह के, अलर्ट रह के, विजिलेंट रह के आपको बिल्कुल अटेंटिव रहना है अच्छे लिसनर के लिए। Then try to understand first and then note it down. बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम कोई लेक्चर सुनने जाते हैं, चाहे हम क्लासरूम में लेक्चर सुन रहे हैं या कोई मोटिवेशनल लेक्चर हम सुनने जाते हैं, तो हम कोशिश करते हैं जो बोल रहे हैं तो उसके साथ साथ हम लिखना शुरू कर देते हैं। आप नोट बनाइए, नोट्स में बनाने में कोई इशू नहीं है, लेकिन पहले चीज़ों को समझिए और आप शॉर्ट हैंड जैसे हम कहते हैं पूरी लाइंस लिखने के बजाय पॉइंट्स में उसको नोट कीजिए ताकि आपका समय भी कम लगे और उस नोट करते वक्त कोई ऐसी बात ना चूक जाए कि आपका स्पीकर उस दौरान कुछ और बात बोल दे और आपका ध्यान सारा नोट करने पे हो। तो नोट करना अच्छी बात है, नोट्स बनाइए आप, बहुत अच्छी आदत है, क्लास में नोट्स बनाइए, कोई मीटिंग आप अटेंड कर रहे हैं वहाँ भी नोट्स बनाइए, लेकिन उसको समझिए, पहले किसी कॉन्सेप्ट को समझिए, फिर उसको अपनी लैंग्वेज में आप उसके नोट्स बना सकते हैं। Let the speaker finish and then ask questions. जब आप कोई लेक्चर सुनने गए हैं तो आप स्पीकर को पहले भाषण समाप्त करने दीजिए, अपना वक्तव्य समाप्त करने दीजिए, अपना लेक्चर जो है उसको ख़त्म करने दीजिए, और जब वो आपसे कहते हैं कि आप अब सवाल पूछ सकते हैं तो तब आप सवाल पूछिए। जब भी आप सवाल पूछ रहे होते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपका जो क्वेश्चन है वो उस टॉपिक से जुड़ा होना चाहिए, और अगर उस टॉपिक से बाहर भी आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो आप अनुमति लीजिए वक्ता की कि मैं इस बारे में सवाल पूछना चाहता हूँ। बिकॉज बीच में क्वेश्चन आपको इसलिए नहीं पूछना चाहिए क्योंकि जब हो सकता है कि अपने भाषण के दौरान या अपने वक्तव्य के दौरान जो स्पीकर है हो सकता है आपके सवाल का जवाब बाद में देने वाला हो, तो इसलिए आप वेट कीजिए उनके वक्तव्य या अपने लेक्चर को ख़त्म होने का, और उसके बाद उस बारे में आप सवाल पूछिए। एक अच्छे श्रोता की पहचान है। Then keep your mobile phone on silent mode. आजकल अक्सर ये बड़ी दिक्कतें आती हैं कि मोबाइल फ़ोन जो है वो बहुत एक तरह से डिस्टर्बिंग एलिमेंट बन बन गया है, क्योंकि हम जब भी जाते हैं तो मोबाइल फ़ोन को कई बार साइलेंट पे हम नहीं करते हैं। बहुत से सीनियर लोग भी कई बार मीटिंग्स में होते हैं, वहाँ भी ऐसी चीज़ें होती हैं। लेकिन आप अगर अच्छे श्रोता हैं तो मोबाइल फ़ोन को साइलेंट पे कीजिए। आप उस लेक्चर के बाद अपने अगर कुछ इंपॉर्टेंट कॉल्स या मैसेजेस आए हुए तो आप देख सकते हैं, लेकिन ड्यूरिंग दैट लेक्चर अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ या साइलेंट मोड पे रखिए ताकि आप चीज़ पे कंसंट्रेट कर पाएँ, लेक्चर पे आप कंसंट्रेट कर पाएँ। Work on your vocabulary. अब आप कहेंगे कि मैं भाषा पे कमांड करना क्या ज़रूरी है क्योंकि मैं तो सिर्फ श्रोता हूँ, लेकिन दूसरे के शब्दों को समझने के लिए भी आपकी शब्दावली अच्छी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी भाषा अच्छी है तो अगर आपके वक्ता जो सामने दे रहे हैं उनकी भाषण अगर अच्छा है, उनकी शब्दावली अच्छी है, तो उनको समझने में आपको आसानी होगी, बिल्कुल शब्दों का ज्ञान आपको होगा। नहीं तो हो सकता है कि अच्छा वक्ता बड़े अच्छे शब्दों का इस्तेमाल करे और आपको उन शब्दों का मीनिंग ही ना पता हो, तो वहाँ एक तरह से बैरियर आ जाएगा, लैंग्वेज बैरियर आ जाएगा और आप चीज़ों को समझ नहीं पाएंगे। इसलिए अगर आप अच्छे श्रोता बनना चाहते हैं, उसके बाद अच्छे स्पीकर बनना चाहते हैं, तो अपनी शब्दावली पर भी आप काम कीजिए।
Then objective analysis. अब अगर आप एक अच्छे श्रोता हैं तो जैसे मैंने बताया, Listening का मतलब है कि आप चीज़ों को सुनते हैं, फिर उस पर समझते हैं, उसको, उसका एनालिसिस करते हैं, उस पर रिएक्ट करते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आपका जो एनालिसिस है वो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, सब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए। मीन्स आप जो एनालिसिस करेंगे वो निष्पक्ष भाव से करें, फैक्ट्स के बेस पे करें और उसके बाद अपना रिएक्शन दें। तो you must be objective while analysing things. Then empathy. Empathy मतलब आप समानुभूति करें। समानुभूति का मतलब ये होता है कि अगर आप एक श्रोता के रूप में बैठे हैं, कोई लेक्चर दे रहा है, सेमिनार चल रहा है, तो आप ये मान के चले कि मैं भी कल कोई एक अच्छा speaker बनना चाहता हूँ और मुझे भी वहाँ जाके एक अच्छा भाषण देना है जब मैं अच्छा speaker बन जाऊँगा, लेकिन आज मैं लिसनर हूँ। तो आपको एम्पथाइज करना है एक speaker के साथ, एक speaker की भावनाओं को आपने समझना है, उनको ड्यू जो रिस्पेक्ट है वो देनी है। जैसे speaker आता है तो आप उनके सम्मान में खड़े हो जाते हैं, हमारी कल्चर भी है। अगर कोई अच्छी बात वो बोलते हैं तो उनके लिए आप तालियां बजाते हैं, because आपकी तालियां, आपके वर्ड्स ऑफ एप्रिसिएशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल होते हैं किसी भी speaker के लिए। तो ये आपको एम्पथाइज करना है कि एक speaker को अपनी ऑडियंस से क्या चाहिए, तो वो सारी चीज़ें, चाहे उसको रिगार्ड देना है, चाहे खड़े होकर सम्मान में तालियां बजानी है, welcome करना है, लेक्चर के बाद thanks बोलना है, या अपने स्माइलिंग फेस के साथ उसको सुनना है, तो ये सब चीज़ें आपको करनी है, because ultimately you also want to be good speaker. और जब आप एक अच्छे speaker बनेंगे तो आपको वो चीज़ें समझने में काफ़ी आसानी होगी। तो इसलिए एक अच्छे speaker के लिए आप एक लिसनर होने के नाते चीज़ों को एम्पथाइज करें और उनको वो सारा रिगार्ड दें जो आप भी चाहते हैं। Do not argue rudely, just healthy discussion. अगर आपको speaker की किसी बात से कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है, या आप डिसएग्री करते हैं, असहमत आप हैं, तो बड़े किसी रूखे मन से कोई आर्ग्यू ना करें, कोई वाद विवाद ना करें, बल्कि एक हेल्दी डिस्कशन रखें और बताएं कि सर आप ये कहना चाह रहे हैं लेकिन मैं इससे असहमत हूँ और मेरा तर्क ये है या मेरा पक्ष मैं ऐसे रखना चाहता हूँ। तो आप अगर आर्ग्यू भी करते हैं, वाद डिस्कशन भी आप करते हैं, तो तर्क संगत ढंग से उसको कीजिए, जिससे माहौल जो है बड़ा अच्छा रहे और अच्छे माहौल में भी चीज़ें आप सीख सकते हैं और इससे डिस्कशन जो है काफ़ी हेल्दी होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने चर्चा की Listening Skills के बारे में। जी हाँ, Listening Skills कौन सी होती हैं, एक अच्छे श्रोता बनने के लिए आपको किन बिंदुओं पर ध्यान देना ज़रूरी है। यकीन मानिए, अगर आप इन बिंदुओं पर ध्यान देते हैं तो न केवल आप एक अच्छे श्रोता बनेंगे, न केवल आपकी Listening Skills डेवलप होंगी, बल्कि फ्यूचर में आप एक अच्छे speaker भी बन पाएंगे, एक अच्छे वक्ता भी आप बन पाएंगे। इसी के साथ अब हम आपसे विदा लेते हैं। जल्द हाजिर होंगे एक और नई वीडियो के साथ। आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।